दोस्तों इस वीडियो में आप जानेंगे कि कैसे आप फोन पे अप्लिकेशन में बिना एटम कार्ड के बिना डेबिट कार्ड के अपना जो है बैंक खाते को लिंक कर पाएंगे और अपना यूपी आई पिन बना पाएंगे बस आपसे एक रिक्वेस्ट है वीडियो को ध्यान से और पूरा देखना ताकि आप कोई भी जानकारी मिस ना कर सको और आप भी अपने बैंक खाते को बिना एटम कार्ड के यहाँ पर लिंक कर सको फोन पे से आप बहुत सारी चीज़ें कर पाएंगे जैसे कि आप पैसा भीच पाएंगे, मुबाइल रिचार्ज कर पाएंगे, बिल पेमिन कर पाएंगे और भी बहुत सारी चीज़ें आप कर पाएंगे और guys आपसे एक request है कि अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को like ज़रूर कर दें और अपने दोस्तियारों के साथ में इस वीडियो को जादा से जादा share करें बिकॉज यार हम आपके लिए जो वीडियो बनाते हैं इसको बनाने में हमारे बहुत जादा मेहनत लगती है तो चलिए सीखते हैं सबसे पहले आपको कोई काम करना है अगर आपके फोन पर पहले से ही फोन पर application डाउनलूड हो है तो आपको सबसे पहले इसको uninstall करना है यारे कि delete करना है उसके बाद आपको वीडियो को डिस्कुशन में जाना है और वहाँ पर मैं आपको फोन पर एप का link दे दूँगा आपको link पर क्लिक करना है और डरकले इस तरीके से यहाँ पर open हो करा जाएगी और यहाँ पर आप इस तरीके से login हो जाएंगे अब guys आपको यहाँ पर सबसे बहले अपने bank खाते को link करना होता है तो सामने यह आपको नज़र आएगा add bank account या फिर आप अपनी profile के उपर यहाँ पर click करेंगे जैसे हमार कोटक महींदरा bank में account है तो हमने इसको search कर लिया है और दोस्तों कोटक महींदरा bank में कैसे मैंने 2 minute में account खोला था घर बैठे तो अगर आप जानना चाते हैं तो वीडियो को डिस्कुशन में link बिल जाएगा आप उस वीडियो को बाद में जरूर देखीगा अब गाइस हम कोटक महींदरा bank के उपर click करेंगे अब आपको यहाँ पर थोड़ा सा wait करना होगा आपके नंबर को bank आपका verify करेगा इस तरह के से options आ जाएगा और हमारा bank खाता यहाँ पर आ चुका है अब दोस्तों यहाँ पर इस तरह के से मुझे दिखा रहा है कि आपका bank खाता यहाँ पर add हो चुका है क्योंकि मैंने पहले भी इस bank खाते को अपने UPI app के साल link किया था इसलिए यहाँ पर directly दिखा रहा है कि आपका bank खाता add हो चुका है अगर आप पहली बार अपने bank खाते को यहाँ पर link कर रहे है तो आपको यहाँ पर reset pin का एक option नज़र आएगा आप इसके उपर click करेंगे click करने के बाद guys आपके सामने यहाँ पर इस तरह के से options आएगा set UPI pin using आप अपना अधार number के थूँ अपने UPI pin बना सकते हैं और दूसरा options है debit card, ATM card के थूँ तो यहाँ पर जैसे मैंने आपको बताया था कि आप अपने अधार card से अपना UPI pin बना सकते है bank खाते को link कर पाएंगे और guys एक बात ध्यान अकना बहुत जरूरी है कि आपका mobile number यहाँ पर same होना चाहिए आधार card के साथ में भी और आपके bank account के साथ में भी तो चलिए यहाँ पर हमारा same है हम proceed करेंगे अब आपको यहाँ पर थोड़ा सा wait करना होगा अब आपको अधार number verify करना होगा तो इसके लिए आपको अधार card के शुरुआती के 6 number जो होते है 6 digit उसको आपको यहाँ पर enter करना है enter करने के बाद आप यहाँ पर proceed करेंगे अब आपके अधार card के साथ में जो भी mobile number link है उस पर एक OTP आएगा one time password उस OTP को guys आप यहाँ पर enter कर लेंगे हमारे पास OTP आ चुका है हमने fill up कर लिया है उसके बाद आप यहाँ पर इसको done करेंगे आप यहाँ पर बता जा रहा है कि आपके bank के थुरू आपके number पर OTP भीजा गया है one time password automatically verify हो जाएगा अगर verify नहीं होता है तो आपको यहाँ पर OTP receive हो जाएगा आपके bank के थुरू आप उसको fill up कर देना उसके बाद यहाँ साब okay करना और guys अब आपको यहाँ पर अपना 6 number का UPI pin create करना है हो सकता दोस्तों कि आपका bank 4 number का UPI pin यहाँ पर मांगता हो तो आपको confuse नहीं होना है किसी bank में 6 number का UPI pin बनाना होता है किसी में 4 तो हमने अपने 6 digit के यहाँ पर UPI pin बना लिया है अब हम okay करेंगे दुबारा से वही pin हम दुबारा से enter कर लेंगे और यहाँ पर आपको okay करना होगा अब यहाँ आप देख पाएंगे यहाँ पर दिखा रहा है UPI pin successfully set हो चुका है चलिए हम done कर देते हैं हमारा bank account यहाँ पर link हो चुका है चलिए मैं आपको balance चकर के दिखाएता हूँ सबसे उपर आपको profile का एक icon नजर आएगा इसके उपर click करेंगे अब आपको यहाँ पर option दिखाए देगा कि payment method की नीचे आपको यहाँ पर जो है जितने भी bank खाते आपके link है वो आपको नजर आएगे अगर आप चाहे तो एक से जाता bank खाते भी यहाँ पर link कर पाएंगे इसके उपर click करेंगे balance चक करने के लिए यहाँ पर आपको चक balance का एक option दिखाए देगा तो आप click करेंगे जो भी आपका UPI pin है उसको आप यहाँ पर enter कर लेंगे ok करेंगे अभी हमारे bank हाते में जितना भी balance रहेगा वो आपको इस तरीके से यहाँ पर नजर आजाएगा यहाँ पर दुस्तों आपको एक बात ध्याना करना बहुत ज़रूरी है कि अगर आपके अधार number के थ्रू जो है bank count link करने का option नहीं आता है तो आपको कुछ time wait करना होगा क्योंकि दुस्तों धिरे धिरे जो bank है इस feature को अपने bank के साथ में link कर रहे हैं तो हो सकता है कि आपके bank ने अभी तक add ना क्या हो और हो सकता है future में जल्दी से update आजाए तो आपको बिल्कुल भी confuse नहीं होना है जब भी यहाँ पर update आएगा तो आपको इस तरह किसे यहाँ पर नजर आजाएगा इस तरह किसे आपने अधार नंबर से अपने bank हाते को link कर पाएंगे और अपना UPI pin बना पाएंगे